नमस्कार अफ्तार मीडिया में आपका स्वागत है मैंने लिसमरार चतिस गर्वे धर्मांतरन का मुद्दा गर्माता जा रहा है बीजेपी प्रदिरिश भी धर्मांतरन करने का रोप कांग्रिस पर लगा रही है तो वहीं दूसरी और बीजेपी के राज में धर्मांतरन होने की बात कांग्रिस कह रही है अब चतिस गर्वे मतांतरितों को अनुसूचित जनजाती समाज से बाहर करने यानि डीलिस्टिंग का मुद्दा चतिस गर्में अंदोलन का रोप ले लिया है दरसल डीलिस्टिंग का आर्थ जनजाती समाज के ऐसे लोग जो मतांतरित हो चुके हैं उन्हें जनजाती समाज की लिस्ट से डिलिट किया जाए उन्हें जो आरक्षन का लाभ मिल रहा है उसे समान किया जाए एस मामले में राजनिती सुरक्षा मंच 16 अप्रेल को 36 गर्में बड़ा आंदोलन करने जा रही है एस आंदोलन में परदेश बीजेपी प्रत्यक्ष रूप से बले ही सामिल ना हो मगर आदिवासियों को साधने के लिए बीजेपी लगातार मतांतरण का विरोध कर रही है उठानी चाहिए सीम के बयान के बाद पुरो मंत्री और बरिष्ट विधायक वरिज मोहन अगरवाल ने कॉंग्रिस पर तुष्टि करन की राजनिती करने का आरूप लगाया साथ ही साथ कॉंग्रिस की सुन्रक्षन वे धर्मांतरन को बढ़ावा देने का भी गंभीर भारती जनता पार्टी, आरेसेस, बजरंगदर, विसुन्दु परसद ये सारे मिल के लोगों गुम्राह करने की पास और कोई काम नेक है वाल गुम्राह करो सड्यांत करो लोग सभव होगा ये वहाद कुछ चर्चा होती नहीं तो जो इस स्थितियां ये पैदा हो रही है वो इस करण पैदा हो रही है कि कॉंग्रेस पार्टी तुष्टी करण के करण और वो धर्मांतरन को 36 गर में बढ़ावा दे रहे हैं पूरे देश में बढ़ावा दे रहे हैं और इसके विरोध में डिरिस्ति हैं कि जो लोग अ पारख्यन इसी लिए मिला है कि उनके संस्कार अलग है उनकी संस्कृति अलग है उनकी परंपर अलग है और जो उसको छोड़ दिया कि उसको सुविधा क्या है